Islamabad United की बेस्ट Playing 11 के बारे में बात करना इसलिए ज्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि पाकिस्तान सुपर लीग का पहला मैच Lahore कलंदर्स और Islamabad United के साथ होगा। Lahore कलंदर की वीडियो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाके देख सकते हैं। बाकी अभी बात कर लेते हैं Islamabad United. तो शुरुआत करते हैं दो इंटरनेशनल प्लेयर से जो मेरे हिसाब से the best opener रहेंगे Islamabad United के लिए। सबसे पहले न्यूजीलैंड के कॉलिन मुनरो और इंग्लैंड के एलेक्स हेल्स, दोनों के किरदार बिल्कुल एक जैसे और सच कहूं तो T20 format में जो अप्रोच चाहिए वही अप्रोच है इनके पास, पूरी तरह से अटैकिंग। अगर शुरुआत के दो ओवर्स में इन दोनों में से किसी की विकेट नहीं गिरी तो समझ लो अगले 50 रन तक विकेट गिरना बहुत मुश्किल है। उसी के साथ वन डाउन में आते हैं एक और इंटरनेशनल खिलाड़ी जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स को मैंने हर T20 league में खेलते हुए देखा है, तो जॉर्डन कॉक्स का यहाँ खेलना पूरी तरह से तय है। लेकिन जॉर्डन कॉक्स की एक बहुत खास बात है जो मैंने नोटिस की है कि अगर जॉर्डन शुरुआत में बल्लेबाजी करते तो यकीन मारो इनके स्टैट्स बहुत गजब उभर के सामने आते हैं, और वहीं अगर इनसे मिडल ऑर्डर या लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी कराई जाए तो वो मजा नहीं, या सच कहूं तो बिल्कुल मजा नहीं। उसके बाद आता है पाकिस्तान का 21 साल का नौजवान कसीम अकरम। 2 साल पहले अंडर 19 worldcut का पाकिस्तान की तरफ से कप्तान था और पूरे worldcut में एज अ ऑलराउंडर सबसे ज्यादा रन और सबसे ज्यादा विकेट टेकर के तौर पे उभर कर सामने आया। उसके बाद पांचवें और छठे नंबर पे मैं दो प्लेयर आजम खान और आगा सलमान को रखता हूं। और यहां मैं आपको बता दूं कि अगर विकेट जल्दी गिरती है तो सलमान बैटिंग करने पहले जाते हैं, तो वहीं अगर शुरुआत की दो विकेटें 6-7 ओवर तक टिक जाती है तो wicket keeper batsman Azam Khan पहले आते हैं। वहीं सातवें और आठवें नंबर पे मेरे पास पाकिस्तान नेशनल cricket टीम के दो ऑलराउंडर हैं, left arm spinner Imad Wasim और right arm leg spinner Shadab Khan. लेकिन अभी एक इंटरनेशनल प्लेयर की जगह खाली है और वहां मैं एक ऑलराउंडर फिट करना चाहता हूं, सैम करन, इंग्लैंड का बेहतरीन मीडियम पेसर और विस्फोटक बल्लेबाज। और अभी दो जगह खाली है, 10वीं और 11वीं। And I am so sorry, मैं यहां पर एक और ऑलराउंडर फिक्स करना चाहूंगा, Faheem Ashraf, the fantastic hard hitter और एक बेहतरीन मीडियम पेसर, अपने 4 के 4 ओवर डालेगा। एंड इन the last वो नाम जिस नाम की पहचान मुझे आपको बताने की कोई जरूरत नहीं, the upcoming talent of Pakistan national cricket Naseem Shah. And in the last I just want to say कि आपके पास मेरे से बेहतर Playing 11 है।